करन जोहर ने मामी बोर्ड को दिया अपना रेजिगनेशन जीहां रिपोर्ट्स की माने तो करन जोहर ने मामी बोर्ड को अपना रेजिगनेशन इसलिए दिया ऐस वो अपसेट है क्योंकि बॉलिवूड में से किसी ने भी उनका साथ नहीं दिया जैसे कि सबी जानते हैं कि करन जोहर सुशान सिंग राजपूत की देथ के बाद से एक बार फिर नेपटिजम की डिबेट में फस्ट चुके हैं ऐसे में फिल्मेकर को ओनलाइन ट्रॉलिंग फेस करनी पड़ रही है जिसके चलते वो सोशल मीडिया से दूर है इतना ही नहीं करन ने ट्विटर पर भी कई लोगों को अनफॉलो कर दिया है लेकिन बाद यहीं खत नहीं हुई करन ने मामी यानी मुंबई एकाडमी ओफ मुविंग इमेच जो मुंबई फिल्म फेस्टिवल और्गिनाईज करते हैं उसके बोर्ट से रिजाइन कर दिया है करन ने ओनलाइन लिंचिंग के चलते ये स्टेप उठाया करन ने अपना रेजिगनेशन लेटर स्मृती किरन को मेल कर दिया है करन ने ये डिसीजन इसलिए भी लिया क्योंकि इस नेपटिजम की डिबेट में बॉलिवुड में से किसी ने भी उनको सपोर्ट नहीं किया ये भी कहा जा रहा है कि मामी की चेर परसन दिपिका पादुकोन ने करन को अपने डिसीजन पर दोबारा सोचने के लिए कन्विंस करने की कोशिश की पर उसका भी कोई फायदा नहीं हुआ